नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने realme C11 2021 के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कैसे करेंगे। अगर ऐप को लॉक करना चाहते हैं लॉक भी कर सकते हैं, और जिस ऐप को आप लोग हाइड करेंगे उसमें पासवर्ड लगाना चाहते हैं पासवर्ड भी लगा सकते हैं, और उसको ओपन करना कैसे है सब कुछ बताऊँगा। दोस्तों जैसा कि आप जो आप लोग जानते हैं realme C11 2021 के फ़ोन में ये फीचर नहीं है, लेकिन दोस्तों जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ सेम ट्रिक आपको यूज करनी है। सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है Microsoft launcher. Microsoft launcher search करना है। इसके बाद इसको डाउनलोड करना है, लेकिन ध्यान रहे डाउनलोड करने से पहले वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में आपको लिखना होगा realme C11 2021 app hide. इसके बाद इसको डाउनलोड करना है, तभी आपके फ़ोन में ये प्रॉपरली वर्क करेगा। जब हम इसको ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो नीचे की तरफ देखेंगे आप लोग गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। इसके बाद ऊपर है while using the app, while using the app इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अलाउ का ऑप्शन दिखाई देगा, अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। तो लेफ्ट साइड में हमारे फ़ोन का जो बैकग्राउंड है यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद हमको यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब राइट लेफ्ट साइड नीचे की तरफ आप लोग देखेंगे स्किप का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जिससे आप लोग स्किप के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको not now का ऑप्शन दिखाई देगा, not now के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे not now के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में फिर से कस्टमाइज़ का ऑप्शन दिखाई नहीं दिखाई देता है, कस्टमाइज़ के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग कस्टमाइज़ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब राइट साइड आपको नीचे की तरफ कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है, कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद लेट्स गो का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको लेट्स गो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को जब मिले तो यहाँ पे नीचे डोंट शो अगेन का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करके आपको सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। सेट एज डिफ़ॉल्ट पर जैसे आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पर क्लिक करके आपको ऑलवेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग ऑलवेज के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपका होम स्क्रीन पूरा चेंज हो जाता है। अब चलिए आपको बता रहे हैं किस तरीके से आपको ऐप हाइड करना है। नीचे आप लोग देखेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो सभी एप्लीकेशन आपको दिखाई देंगे। अब राइट साइड ऊपर की तरफ थ्री डॉट आपको दिख रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, हिडन ऐप्स का ऑप्शन है, हिडन ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हाइड ऐप का ऑप्शन है, हाइड ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जिस भी ऐप को आप लोग हाइड करना चाहते हैं यहाँ से हाइड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे हाइड करने के बाद मैं आगे आपको बता रहा हूँ, इनको आप लोग लॉक करना चाहते हैं लॉक कैसे करेंगे और जिन एप्लीकेशन को आप हाइड कर देते हैं उनको ओपन कैसे करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं फेसबुक, व्हाट्सअप और जो माई जियो एप्लीकेशन, इनको हमने हाइड कर दिया है। अब डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना है तो हाइड ऐप्स पर क्लिक करके हाइड करना होगा। अब चलिए आपको होम होम स्क्रीन पे चल के दिखा देते हैं जितने एप्लीकेशन को हमने हाइड किया है वो सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे हैं। चलिए अब इनको बता रहे हैं कैसे ओपन करना। थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, हिडन ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे सभी एप्लीकेशन दिखाई देंगे, इनको आप ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे राइट साइड ऊपर की तरफ सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप लोग सेट पासवर्ड पर क्लिक करके पासवर्ड सेट कर सकते हैं। चलिए आपको पासवर्ड सेट करके दिखा देते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, इसके बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में स्किप का ऑप्शन है, स्किप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो भी पासवर्ड आप लोग यहाँ पे बनाना चाहते हैं पासवर्ड को दो बार इंटर कर दीजिए, कन्फर्म कर दीजिए। अब कोई भी हिडन ऐप्स को ओपन करेगा तो पहले पासवर्ड इंटर करेगा, तभी वो हिडन ऐप्स को ओपन कर सकता है, वरना एप्लीकेशन को ओपन नहीं कर सकता है। यहाँ आप देख सकते हैं हिडन ऐप्स पर क्लिक करने के बाद गलत पासवर्ड कोई इंटर करता है तो ये ओपन ही नहीं होगा। जब आप सही पासवर्ड इंटर करेंगे जितने भी हाइड ऐप्स हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।